हेलो नमस्कार साथियों, राधे राधे, गुड मॉर्निंग। मैं राहुल चौधरी उत्कर्ष bihar utkarsh परिवार में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, इस्तिकबाल करता हूं। कैसे हैं मेरे प्यारे दोस्त? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई को लेकर के व्यस्त भी होंगे। चलिएगा आज की इस प्यारी सी क्लास में आप सभी मेरे साथ जुड़ करके अपने उन सपनों को साकार करने के उस जंग में लगेंगे जो हमने अपने मन में और अपने दिल में ठाने हैं बच्चा। तो चलेंगे आज के इस प्यारे से सेशन को हम लोग ज्वाइन करेंगे और प्यारे से सेशन में प्यारे से सवाल जवाब को लेकर के हम लोग बातें करने वाले हैं। और उम्मीद है कि आपको मेरे द्वारा दी गई प्रीवियस क्लासेस काफ़ी बेटर लगी होंगी और काफ़ी अच्छा आपका कंसेप्ट उससे क्लियर हो रहा होगा। तो चलेंगे सभी साथी, और जो भी बच्चे मेरे साथ जुड़ते जा रहे हैं वो एक बार अपना <clears throat> उपस्थिति दर्ज जरूर कराएँ और सभी साथी सेशन को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल पर यदि आप नए हैं तो। बाकी अपन लोग आगे करेंगे आज की चर्चा को लेकर के भाई आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो <clears throat> देखिएगा भाई यहाँ पर क्या है, चीज़ें जब आप एक बार ठान लेते हैं ना तो चीज़ें भाई हो जाती हैं। आपको बिल्कुल भी परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि <clears throat> कल एक वीडियो जो मैंने अपलोड किया आपके लिए डाला, उसमें मैंने कुछ कमेंट्स बच्चों के देखे तो बच्चे कह रहे हैं कि सर एक दिन में सफलता नहीं मिलती है। भाई ऐसा तो है, उस पर एक कमेंट भी आया, एक और प्यारे साथी ने कमेंट किया कि एक दिन तो मिल ही जाती है। तो ये बात बिल्कुल सत्य है कि एक दिन तो सफलता मिलनी ही है। और अगर हम उस चीज़ को ऐसे नकारते चले जाएं कि नहीं हम सफल ही नहीं हो सकते, हम सफल ही नहीं हो सकते, तो how it is possible भाई, कुछ भी पॉसिबल नहीं होगा फिर तो भाई, नथिंग is possible. यदि आप ऐसा ही सोच रहे हैं तो हमारा सबकॉन्शियस माइंड यही सोच जाता है कि हम सफल ही नहीं होंगे। तो भाई सफल होने के लिए दृढ़ निश्चय आपको लेना पड़ेगा, चाहे उसके लिए हमें कितना भी मेहनत क्यों ना करना पड़े, चाहे वो दिन कितने भी क्यों ना हो, अगर हमने ठान लिया है तो चीजें हो जाती हैं। पॉजिटिव थिंकिंग काफी मैंडेटरी होती है हर सेक्टर में आपको माहिर बनाने के लिए। तो सभी प्यारे साथी मेरे साथ जुड़ रहे हैं और मैं वही कहना चाह रहा हूं आप सभी बच्चों से कि आप हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग के साथ बैठें। किसी भी क्लास को अगर आप ज्वाइन कर रहे हैं पॉजिटिव थिंकिंग के साथ करें, और कोई भी तैयारी अगर आप कर रहे हैं, किसी भी एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं, तो वो पॉजिटिव थिंकिंग के साथ ही तैयारी करें। जब भी आपका मनोबल गिरे ना बच्चा, जब भी आपको ये लगे ना कि अब हम नहीं कर सकते इसमें, तो उस दिन को याद करना जिस दिन आपने तैयारी करना स्टार्ट किया था। उन माँ बाप के सपनों को याद करना जिन्होंने वो अपनी खुली आंखों में आपको देखते हुए देखे हैं कि हमारा बेटा, हमारी बेटी एक दिन उस लक्ष्य को हासिल करेगा जो हम सोच रहे हैं। तो आपका मनोबल कभी नहीं गिर सकता, आपका मोटिवेशन कभी नहीं गिर सकता। और मोटिवेशन क्या है, वो सेल्फ मोटिवेशन आपका होना चाहिए। यदि आपको किसी भी क्षेत्र में, किसी भी फील्ड में यदि आपको भाई आगे बढ़ना है और एक अपने आप का परचम लहराना है, तो हमेशा चीजों को ध्यान में रखते हुए चलें और अपने उस दिन को याद करते हुए चलें कि हमने तैयारी ही क्यों स्टार्ट की थी, तो आप आगे बढ़ सकते हैं भैया, ठीक है। तो चलो इन्हीं बातों के साथ आज का प्यारा सा सेशन आपका शुरू होता है। मेरे साथ जुड़े हुए हैं काफी हमारे प्यारे प्यारे सभी साथी, तो वो हैं हमारे मुस्कान जी।
और अंजनी जी, शीतल जी, भूत भाई कौन है भैया, राम राम भैया। तो <clears throat> शीतल जी, सुरजीत जी, चलो आगे बढ़े भाई। Nandini ji, Shyam Kumar ji, good morning, good morning सभी को, राधे राधे, गुड मॉर्निंग। चलो भाई स्टार्ट कर देते हैं और आज के इस प्यारे से सेशन को, जिसमें हम प्यारे से सवाल जवाब की बात करने वाले हैं, वही एमसीक्यूज है और ये सारे एग्जाम के लिए मोस्ट या महत्वपूर्ण हम कह सकते हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, Bihar SI, Bihar SSC 10+2 को प्रॉपर तरीके से यहाँ पर क्या है भाई कवर किया जा रहा है। बाकी आप जितने भी वनडे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो सारे एग्जाम के लिए मोर देन सफिशियंट रहेगा। आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए ये मैंडेटरी क्लास होता है। एमसीक्यूज का मतलब भाई एमसीक्यूज होता है जिसको करने से हमारे कंसेप्ट क्लियर होते हैं, जिसको करने से हम टाइम मैनेजमेंट करना सीखते हैं, जिसको करने से हमारे क्वेश्चंस की अप्रोच पकड़ना हमें आती है। अगर ये तीनों चीज़ अगर आपकी हो जाती है ना तो डेफिनेटली आप क्वेश्चंस को आराम से अच्छे से सही से कर पाते हैं भाई। चलो चलो आगे बढ़े भैया। कुमकुम यादव जी, श्याम जी, यादव किंग जी, शिल्पा सिंह, निशु मेहता जी, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को राधे राधे। क्वेश्चन आ गया भाई अब तो आपके सामने, आंसर करके बताओ फटाफट से। सी आंसर आ गया शिल्पा सिंह का। देखिए भाई, पर्णहरित क्लोरोफिल में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया जाता है? ये क्लोरोफिल की बात कर रहे हैं। क्लोरोफिल का एक भैया है, देखो इसका एक भाई है, वो बहुत प्यारा सा भाई है क्लोरोफिल का। और उस क्लोरोफिल के जो ब्रदर की अगर हम बात करें ना भाई, देखो जो क्लोरोफिल होता है, अगर मैं इसके एक ब्रदर की बात करूं तो वो होता है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन होता है बेटा। और ये जो हीमोग्लोबिन होता है ना बच्चा, इसी हीमोग्लोबिन की अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखना, ये जो क्लोरोफिल है ये कहां पर होता है? ये प्लांट में होता है। कहां पर होगा भैया? ये प्लांट में होगा। लेकिन हीमोग्लोबिन कहां पर होता है? ये एनिमल्स के अंदर होता है, है ना। एनिमल्स, जो एनिमल्स होते हैं ना उनके अंदर देखने के लिए मिलेगा। कहां पर? आरबीसी के अंदर। कहां पर मिलेगा भैया? आरबीसी के अंदर। और ये कहां पर मिलेगा भाई? ये प्लांट की पत्तियों के अंदर देखने के लिए मिल जाता है, पत्तियों में देखने के लिए मिलेगा। क्लियर हुआ? अच्छा, हीमोग्लोबिन में एक मेटल पाया जाता है। क्वेश्चन आता है कि इसमें कौन सा धातु होता है, तो इसमें बेटा धातु की बात आती है तो इसमें मैग्नीशियम धातु पाया जाएगा, ठीक है। वहीं अगर मैं इसकी बात करूं, जो हमारा हीमोग्लोबिन होता है, तो इसमें कौन सा धातु होता है भाई? तो इसमें अगर आप धातु की बात करें भैया तो इसमें लोहा धातु पाया जाता है, मतलब एफ ई पाया जाएगा, लोहा धातु पाया जाता है इसमें भाई, ठीक है। अब दूसरी बात करें हम, अब दूसरी बात करें तो ये क्या करता है, हीमोग्लोबिन जो है वो आरबीसी को लाल रंग प्रदान करता है। हीमोग्लोबिन जो होता है भाई आरबीसी को ये लाल रंग देता है, याद रखेंगे। It is gives red colour to RBC. जो क्लोरोफिल होता है ये पेड़ पौधों की पत्तियों में होता है। जो फोटोसिंथेसिस जो होता है ना, प्रकाश संश्लेषण बेटा, प्रकाश संश्लेषण, ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या करेगा भाई, सहायक होगा। भैया प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो करेगा तो कैसे होगी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, सर बताएंगे क्या? बिल्कुल बताएंगे भैया। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को करने के लिए क्या होता है, आप जानते हैं सिक्स सी ओ टू होता है प्लस सिक्स एच टू ओ होता है, ये दोनों ही क्या करते हैं, जब ये दोनों क्या करते हैं भाई, मिलते हैं, कहां मिलेंगे, sunlight, sunlight plus chlorophyll, sunlight plus chlorophyll, chlorophyll की उपस्थिति में, तो फिर ये क्या बना देते हैं, ये बना देते हैं भैया एच टू ओ, हाँ sorry glucose C six H twelve O six plus क्या बनाते हैं, एच टू ओ बनाते हैं, सिक्स एच टू ओ हम कह सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा प्रकाश संश्लेषण हुआ हमारा। सर जी ये कैसे हो गया जरा बताओ। देखो जब आप प्रकाश संश्लेषण की बात करें तो मान के चलो ये है हमारे पास में प्लांट भैया, ये क्या ऐसा नहीं, बढ़िया वाला प्लांट बना दें, अच्छा वाला। देखो ये प्लांट की रूट्स बना दें सबसे पहले तो, है ना, और ये हमारा चला गया प्लांट। सर जी ये कौन सा प्लांट है, ये तो पहली बार देख रहे हैं। देखो इसी को अच्छा वाला प्लांट बनाते हैं जो आपने शायद नहीं देखा होगा। देखो कितना सुंदर प्लांट बना दिया है ना। अब ये प्लांट जो है हमारा, अब है तो है, मैं इसका क्या करूं, ये प्लांट है और इस प्लांट के अंदर क्या है, कुछ नहीं। ये जो वातावरण दिखाई दे रहा है आपको, जो एटमॉस्फेयर दिखाई दे रहा है ना, ये वाला पार्ट दिखाई दे रहा है, यहां से क्या होता है, इन पत्तियों के अंदर छोटे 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 छिद्र पाए जाते हैं, उन्हें रंध्र का नाम दिया जाता है। छोटे छोटे छिद्र होते हैं, उन्हें रंध्र कहा जाता है। और वो रंध्र क्या करते हैं, इस एटमॉस्फेयर के अंदर से भाई जो वायुमंडल आपको दिखाई दे रहा है, इस वायुमंडल से, इस वायुमंडल से सी ओ टू को क्या करेंगे, ले लेते हैं। और इसी प्लांट की पत्ती के अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है, और क्लोरोफिल इन पत्तियों के अंदर पाया जाता है ना, कहां पर होगा भाई, क्लोरोफिल होगा, क्लोरोफिल होगा। और ये जो क्लोरोफिल होता है ये क्या करता है, ये प्रकाश जो आता है, सनलाइट जो आती है उसको एब्जॉर्ब करता है। कौन, क्लोरोफिल। लेकिन अगर मैं बात करूं इस मृदा के अंदर, ये क्या है भाई, ये मृदा है, क्या है भैया, ये मृदा है। और मृदा बोले तो भाई मिट्टी है, और इस मिट्टी के अंदर ये जो जड़ें चली गई है ना नीचे, ये पानी का अवशोषण करती हैं। तो मृदा से क्या लिया जाता है भाई, एच टू ओ को लिया जाता है। और एच टू ओ को जो लेने की प्रक्रिया है, या इस पानी को क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है जो capillary water, C A P I L L A R Y. अब ये जो कैपिलरी वाटर होता है, इसका अवशोषण कर रही है कौन भाई, हमारी जड़ें कर रही होती हैं। जब जड़ें इसका अवशोषण कर रही होती हैं, प्लस ऑक्सीजन, ये तो रह ही गया है ना। चलो एच टू ओ प्लस क्या निकालेगी भाई, ऑक्सीजन, ये है, ठीक है। अब ऑक्सीजन के छह अणु निकलेंगे भाई, वो मैंने एच टू ओ लिख दिया बाई मिस्टेक। अब देखो यहां पर क्या होगा, अरे वो एच टू ओ है, बाई मिस्टेक वो हुआ है ना। अब देखो यहां पर क्या होता है, एक चीज यहां पर समझिएगा कि ये जो हमारी कैपिलरी वाटर होता है, इसको जड़ें क्या कर रही होती हैं, अवशोषित कर रही होती हैं। यहां पर क्या होता है, इनके पास, जड़ों के पास क्या होगा भाई, एक जाइलम टिश्यू होता है, जाइलम ऊतक होता है। अब जाइलम ऊतक जो होता है, इस पानी को यहां से ले जाता है और कहां पहुंचा देता है, पत्तियों में। पत्तियों ने क्या ले लिया भाई, वायुमंडल ले लिया, वायुमंडल सॉरी वायुमंडल से सीओ टू ले ली, और जड़ों ने क्या ले लिया, पानी ले लिया। अब क्लोरोफिल ने क्या कर दिया भाई, सनलाइट को एब्जॉर्ब कर लिया। तो क्लोरोफिल सनलाइट को एब्जॉर्ब करता है, जड़ें पानी का अवशोषित करती हैं, वायुमंडल से सीओ टू ले लिया जाता है। ये सारी चीजें जब अपनी रासायनिक क्रिया करती हैं बेटा, तो उस स्थिति में क्या होगा, उस स्थिति में ये ग्लूकोज का निर्माण होगा, C six H twelve O six plus क्या निकलेगा, सिक्स ओ टू निकलेगा भाई। इसका मतलब है कि ये जो रिलीज करेगा किसका, ऑक्सीजन का। तो प्लांट क्या करते हैं, ऑक्सीजन निकालते हैं, सीओ टू को वो ले रहे होते हैं। जाइलम पानी ले जाता है और एक और टिश्यू होता है फ्लोएम, जो हमारी प्लांट की पत्तियों के अंदर से पौधे के प्रत्येक भाग तक खाने को पहुंचाने का कार्य करता है, फूड को पहुंचाने का कार्य करता है। तो मैंने क्या बताया कि ये जो क्लोरोफिल होता है ना, ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में सहायक होता है, और इसमें जो मेटल पाया जाएगा, जो मेटल होता है, जो इसमें धातु होता है भैया, वो धातु अगर हम बात करें तो Mg ही होता है, मैग्नीशियम धातु होता है। अच्छा, ये दो प्रकार का क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी। मतलब हम ये कह सकते हैं कि अल्फा और बीटा, अगर अल्फा और बीटा की बात करें बच्चा, तो किसी भी प्लांट की पत्ती के अंदर, जैसे मान लो ये कोई प्लांट की पत्ती है और इस पत्ती में अल्फा और बीटा नाम का क्लोरोफिल होगा। अगर मैं अल्फा और बीटा की बात करूं तो ये क्लोरोफिल तीन अनुपात एक के अनुपात में देखने के लिए मिलेगा इसके अंदर। ठीक है भाई, इतनी सी बात समझ में आई क्या? देखो जरा इसका आंसर क्या होगा। यहां पर क्वेश्चन दिया है कि पर्णहरित क्लोरोफिल में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया जाता है, तो क्या होगा, magnesium is the correct here भाई, option number C. Option number क्या सही हो जाएगा बच्चा इसका answer, C is the correct here. चलो आगे बढ़े, क्या आगे बढ़े भैया? चलो, कैपिलरी वाटर क्या होता है? कैपिलरी वाटर का पानी जो पेड़ पौधों की पत्तियां अवशोषित कर रही होती है ना, उसे कैपिलरी वाटर कह लेते हैं, कैपिलरी प्रोसीजर भी कह लेते हैं उसको बच्चा। तो वो पानी का जो अवशोषित किया जाता है जड़ों के द्वारा, उसे कैपिलरी वाटर बोला जाता है। ठीक है, चलो अगला पॉइंट बढ़ेंगे भाई। अगला क्लोरोफिल पर्णहरित में पाया जाता है। हाँ, क्लोरोफिल पर्णहरित में पाया जाता है, क्लोरोफिल पर्णहरित में पाया जाता है। ये कौन सा क्वेश्चन है और ये कौन सा था भाई? सेम ही क्वेश्चन दे दिया है क्या? पर्णहरित क्लोरोफिल में, और ये क्लोरोफिल पर्णहरित में पाया जाता है। इसको क्लोरोफिल पर्णहरित की जगह पर आप एक आप यहां पर क्या लिखेंगे भाई? ऐसे ही रहने देंगे तो फिर से आंसर इसका सी हो जाएगा। लेकिन अगर मैं यहां पर्णहरित की जगह पर क्या कर दूं, यहां पर मैं हीमोग्लोबिन करके देखूं तो अब आंसर क्या करेंगे? हीमोग्लोबिन में पाया जाता है। इसको काट देते हैं मेरा, है ना, ये फिर सेम ही क्वेश्चन हो गया तो फिर क्या ही मजा आया। इसको काट देते हैं और इसकी जगह पर आप क्या लिखेंगे? हीमोग्लोबिन लिखेंगे बेटा, ये हीमोग्लोबिन होगा, ठीक। तो हीमोग्लोबिन में पाया जाता है, ये क्वेश्चन है। आंसर क्या होगा आप बताएंगे भाई? हीमोग्लोबिन में पाया जाता है बेटा, ये टाइपिंग मिस्टेक है मे बी। तो हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, ये आंसर आपको करना है। क्या आंसर होगा? हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन में पाया जाता है। अब आंसर क्या हो जाएगा भाई मेरे? हीमोग्लोबिन में पाया जाएगा, वो होगा लोहा, जिसे हम कह रहे हैं भाई आयरन। इतनी बात समझ में आई क्या बेटा? इतनी बात समझ में आई क्या? अभी अभी तो हमने डिस्कस कर लिया है तो इसको बार बार डिस्कस नहीं करेंगे। आपकी बात इतनी समझ में आ गई होगी बेटा। चलो ये क्वेश्चन देखो जरा, सूची एक को सूची दो से मिलाना भाई, इंग्लिश हिंदी में थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, बाकी आप इसके आधार पर आप कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो चीज आपको देखनी है बेटा, है ना। चलो स्टार्ट करो। देखो भाई, पक्षियां जो कभी अपना घोंसला नहीं बनाता है, ऐसा कौन सा पक्षी है बेटा? आप बताओ कौन सा पक्षी होगा? अगर उस पक्षी की मैं बात करूं, धर्मेंद्र जी और सपना जी, <clears throat> रूमी खान जी, तो एक चीज समझिएगा कि यहां पर अगर हम ऐसी पक्षी की बात कर रहे हैं जो कभी क्या नहीं बनाता बच्चा, वो नहीं बनाता घोंसला, वो है हमारी कोयल। वो गाना सुना आपने, कोयल सी तेरी बोली। अब जो कोयल सी तेरी बोली है ना, वो कोयल केवल बोली बोलती है, उसमें अपना घर बनाने के लिए भाई क्या है, क्षमता नहीं है। वो अपना खुद का घोंसला नहीं बनाती है, वो केवल और केवल कोहा कोआ के द्वारा बनाया गया जो घोंसला है बच्चा, उसमें रहना पसंद करती है, है ना। और वो चूज करती है कि कौन से कौवा ने अच्छा बनाया। और कोहे के जो हमेशा घोंसले होते हैं वो पेड़ की सबसे ऊंची टहनी पर होते हैं बेटा। <clears throat> लवी जी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बेटा। तो कोयल जो होती है ना, वो कभी घोंसला नहीं बनाती है, इसका मतलब है कि ये पहला हो गया, ठीक है। जीव जो अपनी पूंछ त्याग देता है, छिपकली होगा कहीं ना कहीं। देखो भाई ये कौन सा हो जाएगा बेटा? ये दूसरा हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? दूसरा। आप छिपकली को हल्का सा टच कर देंगे तो तुरंत वो क्या है भाई, अपना क्या कर देगी, पूंछ को त्याग देगी और उसमें दोबारा से वो डेवलप हो जाती है पूंछ। गुड मॉर्निंग बेटा।
गुड मॉर्निंग पलक जी। आगे देखो, अब इसमें क्या है, सबसे विशाल जीव, ये तो दुनिया ही जानती होगी शायद, इसके बारे में तो क्या ही कहा जाए, ये तीसरा हो जाएगा, ब्लू व्हेल होती है। और बुद्धिमान आप नहीं होते हैं, कौन होता है? चिंपैंजी होगा। चिंपैंजी को सबसे ज्यादा बुद्धिमान माना जाता है, कहीं आप अपने आप को बुद्धिमान समझ रहे हो तो ये क्या हो जाएगा भाई, चौथा। इसका मतलब है हमारा आंसर क्या हो गया, आंसर हो जाएगा हमारा तीसरा, पहला, चौथा और दूसरा। तीसरा, दूसरा, तीन, एक, चार, दो, तीन एक चार दो। Option number B is the correct, option number B is the correct. मीठा बोलने वाले दूसरों के लिए खतरनाक होते हैं भाई, सच बात है ये तो आपकी। निम्नलिखित में से कौन सी मृदा मृदा के पोषक तत्वों जैसे कैल्शियम कार्बोनेट, ध्यान से पढ़ना, कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटेशियम, चूने से समृद्ध होती है भाई? आंसर करके बताओ जल्दी से, कौन सी ऐसी मृदा है जो कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम, पोटेशियम इन सबसे समृद्ध होती है? आंसर करके बताएंगे भाई जल्दी से फटाफट से। अच्छा, अब इसके अंदर क्या है, ऐसी मृदा जो टिटेनीफेरस कह लो या फिर हम ये कह सकते हैं कि ह्यूमस, ह्यूमस इसमें जो होता है ना भाई, इसके कारण क्या है, इसके कारण ये लाल हो, कैसी हो जाती है, काली हो जाती है। ह्यूमस की उपस्थिति के कारण ये काली हो जाती है, की उपस्थिति से। इसमें बहुत सारी चीजें लिखनी है तो ऐसे लिखेंगे। <clears throat> तो क्या होगा भाई, टिटेनीफेरस, टिटेनीफेरस सही है, टिटेनीफेरस और ह्यूमस भी हम कह सकते हैं। टिटेनीफेरस ह्यूमस बोले तो जीवाश्म जो होता है हमारा, जीवाश्म जो होता है के कारण क्या होती है बेटा, काली होती है। क्या होती है, काली होती है। अच्छा, ये जो मिट्टी होती है ना, जो काली मिट्टी होती है, हम कह रहे हैं क्या काली मिट्टी होती है, इसी में क्या पाया जाता है बेटा, इसी में पाया जाता है क्या हमारा मैग्नीशियम, पोटेशियम और चूने से समृद्ध होती है। अच्छा, ये मिट्टी ज्यादातर आपके लिए कहां पर मिलेगी, ये जो कर्नाटक क्षेत्र है, कर्नाटक में, कर्नाटक के साथ साथ ये मध्य प्रदेश में भी देखने के लिए मिलती है बेटा। और मध्य प्रदेश के साथ साथ अगर मैं बात करूं तो गुजरात के अंदर भी इसको देखा गया है, गुजरात, तो कर्नाटक, गुजरात, मध्य प्रदेश एरिया में ये ज्यादातर देखने के लिए मिल जाती है।
और एक और चीज अगर मैं बात करूं यहां पर, ये जो मिट्टी का रंग लाल हो जाता है ये किसके कारण होता है? ये फेरस ऑक्साइड के कारण होता है भाई, फेरस ऑक्साइड के कारण होता है। और एक चीज और याद रखना, फेरस ऑक्साइड के कारण कोई भी मिट्टी का रंग कैसा है वो लाल हो जाता है, इस बात को याद रखना बच्चा। और ये जो हमारी लाल मिट्टी होती है, ये जो हमारी लाल मिट्टी होती है और क्या है हमारी जो पीली मिट्टी होती है, इस पीली मिट्टी में फेरस ऑक्साइड की मात्रा थोड़ी सी कम रह जाती है। इस पीली मिट्टी में कोई भी मिट्टी है जो पीली है उसमें फेरस ऑक्साइड की मात्रा थोड़ी सी कम रह जाएगी, और लाल मिट्टी है उसमें क्या है फेरस ऑक्साइड की मात्रा ज्यादा होती है। जो पीली मिट्टी होती है वो कहवा चाय के उत्पादन के लिए आवश्यक होती है। ये कहवा जो होता है ना बच्चा, कहवा, कहवा और चाय के उत्पादन के लिए भाई ये उत्पादन के लिए बच्चा ये आवश्यक होती है, याद रखना। जो पीली मिट्टी होती है ये मकर रेखा और कर्क रेखा के क्षेत्रों में ज्यादातर देखने के लिए मिलती है। मकर रेखा, मकर रेखा, कर्क रेखा क्षेत्र में पाई जाती है, क्षेत्र में ज्यादा पाई जाती है, है ना, ज्यादा पाई जाती है। तो एक चीज देखो यहां पर क्या है आपको दिखाई दे रहा है भाई, कहवा चाय के लिए पीली मिट्टी ज्यादा आवश्यक होगी, फेरस ऑक्साइड की मात्रा कम हो जाती है वो मिट्टी पीली हो जाती है, फेरस ऑक्साइड की मात्रा ज्यादा हो जाएगी वो मिट्टी लाल हो जाएगी। और एक और चीज यहां पर देखो, ये जो काली मिट्टी होती है, काली मिट्टी ये टिटेनी फेरस या फिर जीवाश्म की वजह से, ह्यूमस की वजह से काली दिखाई देती है। इसमें क्या क्या देखने के लिए मिल जाता है आपको बेटा, तो शायद आपको पता चला होगा इसमें क्या क्या देखने के लिए मिलेगा। तो यहां पर मिल जाता है क्या, मैग्नीशियम, पोटेशियम और चूने से समृद्ध ये मिट्टी होती है। क्लियर हुआ? आगे बढ़े क्या? <clears throat> तो सही आंसर इसमें क्या होगा? Option number A is the correct here भाई। चलो भाई आगे बढ़े। चलो भैया अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे भाई। अगला क्वेश्चन क्या है, भारत के निम्न प्राणियों पर विचार कर लो भाई। मगरमच्छ है, हाथी है, निम्न में से कौन सा संकटापन्न जाति हो चुकी है या प्रजाति है? संकटापन्न का मतलब होता है बेटा कि वो विलुप्त होने जा रही है, वो खत्म होने के लिए जा रही है, वो प्रजाति कौन सी है बेटा? एक बार आंसर करके बताओ, संकटापन्न प्रजाति या जाति कौन सी होती है? भारत के निम्न प्राणियों में से कौन सी संकटापन्न जाति है? एक बार फटाफट से आंसर करके बताएंगे सभी साथी। अब आप देखो हाथी तो आपको ज्यादातर दिखाई दे ही जाते हैं, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन आता है पूछने के लिए कि जो हमारा मगरमच्छ है, तो मगरमच्छ यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, वो संकटापन्न प्रजाति के अंतर्गत आ जाएगा। कहां पर आ जाएगा? संकटापन्न प्रजाति के अंतर्गत आ जाएगा। तो आपको याद रखना है कि संकटापन्न में कौन आता है, जो प्रजातियां क्या होने जा रही हैं भाई, खत्म होने की कगार पर जा रही हैं, वही हमारा संकटापन्न में आ जाता है। याद रखेंगे इस बात को, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
Only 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 B answer या ए आंसर क्या होगा? केवल एक, मतलब मगरमच्छ है तो ओनली ए आंसर सही होगा बेटा इसका। क्या आंसर सही हो जाएगा? ए इज द करेक्ट, क्योंकि हाथी तो अभी ठीक है, ठीक ठाक है, लेकिन मगरमच्छ को क्या कर रहे हैं भाई, ये एक तरीके से हम संकटापन्न प्रजाति कह सकते हैं। विद्युत के माध्यम से किसी अन्य पदार्थ के ऊपर किसी भी अन्य वांछित धातु की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? विद्युत के माध्यम से बेटा बताओ जल्दी फटाफट से क्या कहा जाएगा? <clears throat> विद्युत के माध्यम से किसी अन्य पदार्थ के ऊपर किसी भी अन्य वांछित धातु की परत को चढ़ाने को क्या कहा जाएगा? <clears throat> आपको पता है एक होता है गैल्वेनाइजेशन होता है बच्चा, है ना, और जिसे गैल्वनीकरण के नाम से जानते हैं, गैल्वनीकरण। अब जो गैल्वनीकरण होता है, इस गैल्वनीकरण का मतलब है जिंक की परत जो चढ़ाई जाती है, जेड एन जिंक को चढ़ाना गैल्वीकरण बोला जाता है। लेकिन यहां क्या कहना चाह रहा है ये, ये कह रहा है कि विद्युत के माध्यम से, तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग के नाम से जाना जाएगा बेटा, उसे किस नाम से जानेंगे? इलेक्ट्रोप्लेटिंग के नाम से जानेंगे। बहुत बढ़िया आनंद जी, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के नाम से जानेंगे। और जिंक की परत चढ़ाना क्या हो जाता है बच्चा? गैल्वनीकरण के नाम से जाना जाता है। ठीक है भाई, तो यहां पर आंसर क्या होगा? A is the correct here भाई, इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहा जाता है। चलो, मानव तंत्र में प्रतिऑक्सीकारकों का कार्य होता है भाई, यह विटामिन संश्लेषण को बढ़ावा देता है, यह कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा के अत्यधिक ऑक्सीकरण को रोकते हैं, यह मुक्त मूलकों के प्रभाव से कोशिकाओं को बचाते हैं, यह काल प्रभावन क्रिया को धीमा कर देने की जीन्स होते हैं। भाई एक चीज देखो यहां पर क्या है, यह विटामिन संश्लेषण को बढ़ाता है, किसकी बात कर रहा है? ये प्रत्यऑक्सीकारक की बात कर रहा है। अब प्रत्य का मतलब है कि कहीं ना कहीं हमारी सुरक्षा कर रहा होगा, कहीं ना कहीं हमारी सुरक्षा करेगा, कहीं ना कहीं हमको किसी न किसी ऐसे प्रभाव से बचाएगा जो हमें रोगी बना दे। तो भाई इस बात से प्रतिकारक की अगर हम बात करते हैं, एंटीऑक्सीडेंट की बात करते हैं, तो एंटीऑक्सीडेंट जो होता है भाई, ये सिस्टम क्या करता है, यह मूलकों के प्रभाव से क्या करेगा भाई, कोशिकाओं को बचाने का कार्य करेगा। ये क्या करता है, ये मुक्त मूलकों के प्रभाव से क्या करता है, <clears throat> मुक्त मूलकों के प्रभाव से बेटा ये क्या करेगा, हमारी कोशिकाओं को खत्म होने से बचाएगा। ठीक है बच्चों, चलो आगे बढ़ें क्या, अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन बहुत प्यारा सा होगा।
सी करेक्ट आंसर है बेटा इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है भाई। अब देखो इसमें कौन सा यंत्र जो है, किस यंत्र का प्रयोग कहां पर किया जाता है, और शायद मैंने इसके बारे में एक दो तो ऑर्गन ऐसा भी है जिसको हम लोग पहले से ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। काफी बेहतर क्वेश्चन है, चार क्वेश्चंस यहां से क्लियर हो रहे हैं क्योंकि ये चारों हमारे एक यंत्र दिए हैं और इधर उनसे जांच होने वाले अंग दिए हैं। तो इसकी जांच कौन से ऑर्गन्स की जांच किस यंत्र से की जाती है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो बेटा एक बार यहां पर देखेंगे, ईईजी, ईसीजी, ईओजी और ईएमजी। देखो यहां पर अगर मैं बात करूं आपसे, जो ईओजी होता है हमारा या ईईजी होता है हमारा, अगर आपको एक दो का पता है तो दो तीन का तो आप वैसे ही पता लगा लेते हैं अपने आप से। मैंने ये चीज आपको पहले ही बताई। इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करना काफी इजी हो जाता है जब आपको एक पॉइंट का भी आंसर पता होता है। देखो यहां पर ईईजी का प्रयोग किया जाता है हमारे मस्तिष्क की क्रियाविधि का पता लगाने के लिए। इसे बोला जाता है इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम होता है। मैंने कल की क्लास में भी शायद ये डिस्कस किया था। वहीं पर अगर मैं ईसीजी की बात करता हूं तो ये क्या करता है भाई, ये हमारे हृदय की क्रियाविधि का पता लगाता है। इस बात का मतलब है कि हमारा जो आंसर जा रहा है तीन, उसके बाद चार। अब देखो हालांकि ये हम लोग जानते हैं कि जो हमारा ईओजी होता है ये हमारी आंख का क्या करेगा भाई, आंख की क्रियाविधि का पता लगाएगा, और ईएमजी होता है ये हमारी मांसपेशियों का पता लगाता है। तो इसका मतलब है कि हमारा तीन चार दो एक आंसर हमारा सही होगा। तीन चार दो एक आंसर हमारा सही हो जाएगा। देखो ऑप्शन में कहां है, तीन चार दो एक आंसर सही हो जाएगा बेटा आपका, B is the correct answer. तीन चार दो एक, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं भाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से विलयन में विद्युत का चालन नहीं होता। विलयन की बात कर रहा बच्चा, ऐसा कौन सा विलयन है जिसमें विद्युत का चालन नहीं होगा। एक बार फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि कौन से विलयन में विद्युत का चालन नहीं होता है, फटाफट से। क्या सही आंसर होगा बेटा इसका। देखो यहां पर क्या होता है, एक चीज समझने की कोशिश करना कि जो हमारा अम्ल और क्षार है, एल्कोहल और ग्लूकोज है, अगर मैं एल्कोहल ग्लूकोज की बात करता हूं, इन दोनों को अगर हम मिला दें बेटा, किसको मिला दें, एल्कोहल और ग्लूकोज को, जब ये दोनों क्रियाएं करते हैं ना, इनकी जो क्रिया होती है तो इसकी क्रिया के दौरान क्या होता है भाई, OH ऋणायन निकल के आता है, और OH ऋणायन निकलेगा तो इसका मतलब है भाई इसमें H धनायन रिलीज नहीं होगा, और H धनायन रिलीज नहीं होगा तो इसका मतलब है इसमें विद्युत प्रवाह नहीं करेगी। यहां पर क्या निकल रहा है भाई, OH निकलता है, तो इसमें क्या होता है बेटा, विद्युत का चालन नहीं होगा। ये क्या है, विद्युत का विद्युत का चालन नहीं होगा क्योंकि इसमें एसिडिटी नहीं बन रही है। एल्कोहल के साथ में क्या है, जब हम ग्लूकोज ग्लूकोज जो हमारा होता है आप जानते हैं ये क्या होगा, C six H twelve O six होता है, और ये एक मोनोसैकेराइड होता है बच्चा, मोनोसैकेराइड होता है, मोनोसैकेराइड होता है। और ये मोनोसैकेराइड जो होगा ये इसके साथ जब अल्कोहल के साथ मिलेगा तो ये OH ऋणायन निकालेगा, इसलिए इसमें विद्युत का कोई चालन नहीं होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि अल्कोहल और ग्लूकोज का जो विलयन बन जाए उसमें विद्युत का चालन नहीं होता। ठीक है भाई, बिल्कुल जी प्रवीण जी भैया बिल्कुल। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े भाई। अगर इतनी सी बात समझ में आ रही है ना, अगर इतनी बात समझ में आ रही है तो एक बार फटाफट से कमेंट सेशन में छोड़ो भाई, थम के हाँ सर समझ में आ रहा है, क्लियर है तो बताओ एक बार फटाफट से, तभी आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। जल्दी से फटाफट से आंसर करके बताएंगे सभी साथी। निम्नलिखित में से किसकी क्रियाविधि रिकॉर्ड करने हेतु ईईजी, देखो अभी जस्ट तो हमने देखा था इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम की बात हो रही है भाई, इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम, इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम ईईजी, इससे किसका पता लगाया जाता है? ब्रेन। ब्रेन बोले तो भाई मस्तिष्क की क्रियाविधि का, मस्तिष्क की क्रियाविधि का पता लगाते हैं, और मस्तिष्क क्रियाविधि का पता लगाने के लिए ईईजी का प्रयोग किया जाता है, ईईजी का प्रयोग किया जाता है। I think इतनी सी बात समझ में आ रही है सबको, क्लियर है? बहुत बढ़िया। अगर क्लियर है आप सभी को तो भाई एक बार फटाफट से सेशन को, भाई जितने बच्चे लाइव हैं उतनी तो लाइक भी नहीं है अभी तक आपकी, ये इतनी कंजूसी कैसे कर लेते हैं आप यार? जितने लाइव हैं उतनी तो लाइक होनी चाहिए ना। अगर आपको पसंद आ रहा है सेशन तो शेयर करना तो भाई आपका फर्ज बनता है, तो वो तो आपको करना पड़ेगा, है ना। वो तो आप करिएगा, थोड़ा सा सपोर्ट करिएगा चीज़ों को, जिससे और भी बच्चे हमारे साथ मिलकर के इन कंसेप्ट को क्लियर कर सकें और वो भी अपने सपनों को साकार कर सकें, है ना। मिल बांट के खाया करो यार, सबको बताओ, सबको बुलाओ, सबको पढ़ाओ, है ना, तभी सब होगा, है ना। सबका साथ सबका विकास, सुनी नहीं है क्या आपने ये वाली लाइन? तो एक बार फटाफट से भैया, ये bihar daroga के लिए है जतिन जी, bihar daroga को ही फोकस में लिया जा रहा है, उसी का एग्जाम आपका नियरेस्ट है तो उसी के लिए चल रहा है बेटा जी, आप परेशान ना रहिएगा। हालांकि ये हर एक एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण सेशन है, लेकिन बिहार और बीपीएससी की जो परीक्षाएं जो हमारी सॉरी हो रही हैं, जो bssc की परीक्षा जो आती है उसके लिए बहुत ज़्यादा सफिशियंट है, मोर देन इनफ है, इससे बाहर नहीं आएगा अगर चीज़ें आप ऐसे रेगुलर रूटीन में लगे रहते हैं तो। अच्छा, अंकित राजपूत जी कह रहे हैं कि सर मॉक कहाँ से लें? बेटा पहली बात तो ये मॉक टेस्ट ही चल रहा है आपका, जो मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, हर टीचर आपको एक नई नई अपनी अपनी सब्जेक्ट का दे रहा है। और बाकी आप मार्केट में किसी भी बुक को उठा करके, क्योंकि अब जो bihar si के लिए ना केवल आपके पास 10 से 12 दिन बचे हैं, 10 से 12 दिन में आप ये सोचिए ही मत कि किसका मॉक टेस्ट लेना है, किसका क्या लेना है। अब इसमें रह जाओगे तो फिर कुछ नहीं कर पाओगे। कोई भी मॉक टेस्ट ले लीजिए मार्केट में जाकर के, कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी भी का, कोई भी राइटर का मॉक टेस्ट ले लीजिए, लेकिन हमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस को लगाना ये सबसे बड़ी बात है। और मॉक टेस्ट मैंने बताया है कि आप एक सुबह जागने के तुरंत बाद लगाएंगे और एक सोने से पहले। ये डोज है आपकी, आपके एग्जाम को पास करने की। केवल ये दो मेडिसिन ले लो, एक सुबह ले लो, एक शाम को ले लो। एक खाली पेट सुबह लेनी है और एक खाने के बाद सुबह लेनी है। मतलब मॉक टेस्ट लगा करके ही सोना है, कसम खा करके आपको। और सुबह जागने के जस्ट बाद मॉक टेस्ट लगाना, ये आपने कसम खा रखी है। और इसके बाद 8 से 10 घंटे आपको भाई हमारे साथ जुड़े रहना है। टीचर्स आपको हर सब्जेक्ट के क्वेश्चंस करा रहे हैं और ब-, उसके बाद में 3 से 4 घंटे की क्लास वाईटी पर अपनी चल रही है। और उसके बाद जो समय बच रहा है आपके पास में बच्चा, उसके बाद जो समय बच रहा है ना, उसके लिए आपको क्या करना है, अपनी जो प्रीवियस आपने जो पढ़ा है ना उसको रिवीजन करना है भाई। बेटा साइंस के 50 क्वेश्चन इसलिए नहीं हो पाते क्योंकि अगर आप क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर लेंगे तो 60 भी हो जाएंगे, 100 भी हो जाएंगे। लेकिन अगर क्वेश्चन के साथ आप समझ के पढ़ रहे हैं, कंसेप्ट को क्लियर कर रहे हैं, और हाँ मेरी कसम खा लो मैं ही तो बचाऊं भगवान। अरे भाई कसम खाओ अपने उस सपने की जो आपने मन में ठाना, उसके लिए आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, उसके लिए आप लड़ रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम नहीं कर सकते, इसको ही करेंगे। चलो भैया आगे बढ़े। देखो हम एक क्वेश्चन के साथ दो दो तीन तीन क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं बेटा, अगर देखा जाए तो। अगर आप अब देखो ये क्वेश्चन आ गया, 1 2 3 4 क्वेश्चन मिलेंगे आपको यहां से, चारों क्वेश्चंस को आप पढ़ लो। देखो ईसीजी का प्रयोग किया जाता है, ईसीजी का प्रयोग कहां पर करते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो होता है ये तो हम पढ़ ही रहे हैं कि हृदय के लिए करते हैं। ईईजी का प्रयोग मस्तिष्क के लिए करते हैं, ये भी हमने पढ़ लिया है भाई। ऑडियो, ऑडियो, ऑडियो क्या होता है भाई, ऑडियो सुन रहे होते हैं ना, सुनना, ऑडियो से हमारा कान हो गया, क्या हो गया बच्चा, कान हो गया। तो ऑडियो के लिए हम क्या करेंगे भाई, कान। अगर अच्छा मैमोग्राम बचा है, मैमोग्राम के लिए फिर क्या बच्चा हमारा बक्षकूट हो जाएगा, ये ब्रेस्ट हो जाएगा, जो ब्रेस्ट होता है हमारा चेस्ट वाला पार्ट है, ये उसके लिए हो जाएगा। कुटने के काम कर रहे हो बच्चा, मेरे सपना की कसम कोई ना खाओ। कितने शैतान हो गए ना आप, हैं, इतने निकम्मे कैसे हो सकते हैं यार, गंदी बातें करते हो कभी कभी। जल्दी से फटाफट से सेशन को शेयर करो, मौज मस्ती के साथ साथ पढ़ते रहो और कंसेप्ट को क्लियर करते रहो, है ना। चलो रेसिडिटी क्या होती है भाई, रेसिडिटी की बात करें, अम्लीय वर्षा के बारे में तो आप कुछ जानते होंगे थोड़ा बहुत, मुझे उम्मीद है भाई। सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, फटाफट से सेशन को 100 प्लस करना है आपको, ये आपका फर्ज है। देख लो अब आप क्या करना चाह रहे हो, है ना।
फटाफट से सेशन को शेयर करके 100 प्लस लाइएगा। ये क्वेश्चन तभी डिस्कस किया जाएगा, इससे आगे का क्वेश्चन है ना, इसको तो मैं करे दे रहा हूं, तब तक आपको क्या है शेयर करना है ज्यादा से ज्यादा। देखो अम्लीय वर्षा की अगर मैं बात करूं, अम्लीय वर्षा जो एसिड रेन होती है बच्चा, ये मानसून की पहली वर्षा होती है। कैसी होती है ये? मानसून की, मानसून की पहली वर्षा होती है, याद रखेंगे ये पहली बारिश होती है, ये पहली बारिश होती है। अच्छा, ये बारिश आपके लिए खतरनाक भी हो जाती है बेटा। ये खतरनाक इसलिए हो जाती है कि इसमें क्या है, बहुत ज्यादा अशुद्धियां आ जाती हैं, और बहुत ज्यादा अशुद्धि, जैसे मान के चलो नीचे से सब कुछ गया और ऊपर एटमॉस्फेयर हमारा क्या था भाई, प्रभावित था, और उसके माध्यम से पानी नीचे आ रहा है ऊपर से, वो अब नीचे आ रहा है तो उसमें वो सारी चीजें मिल जाती है। तो मानसून की पहली वर्षा जो है वो एक अशुद्ध मानी जाती है, और वो एक क्या है भाई, उसमें नहाने के लिए मना कर देती है हमारी दादी माँ, जो आपने कहा होगा कि बेटा पहली बारिश है इसमें मत नहाना है, क्योंकि बॉडी पर क्या है, फोड़ा फुंसी जैसी चीजें देखने के लिए मिल जाती हैं बच्चा, है ना। तो यहां पर क्या है, ये पहली बारिश है। अच्छा एक और बात बताएं, इस मानसून जो अम्लीय वर्षा होती है ना, इसमें H two S O four जो होता है हमारा, H two S O four plus, इसके साथ में हम क्या मिला होता है, H N O three, H N O three जो होता है ये अम्लीय वर्षा के लिए आवश्यक हो जाएगा। ये क्या करता है भाई, अगर ये होता है, ये एक प्रकार से हमारी जो मिट्टी होती है ना उसकी उपज को, उपज को क्या करता है भाई, ये खत्म कर देता है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि हमारी मिट्टी को, हमारी खेतों को बंजर बनाने का ये कार्य करेगा, मतलब मिट्टी उपजाऊपन कम कर देता है। मिट्टी का जो उपजाऊपन होता है ना भैया, मिट्टी का, मिट्टी का उपजाऊपन कम करता है, कम करता है। कौन करता है बेटा? ये करता है क्या हमारा अम्लीय वर्षा। अब मिट्टी के उपजाऊपन को कम करने के लिए क्या होता है भाई हमारा H two S O four और एच एन ओ थ्री, ये क्या करता है, मानसून की पहली वर्षा जो होती है ये इसको कम कर देगा, सीधी सी बात है। लेकिन अगर मैं बात करूं फलों को पकाने के लिए क्या होता है भाई, फलों को पकाने के लिए एथ, एथाइलिन एल्कोहल का प्रयोग किया जाएगा, याद रखना, जो एथिलीन भी कहते हैं इसको, और इसी को अपन लोग भाई एथाइलिन कहते हैं, एथाइलिन भी कहते हैं और एथिलीन भी कहते हैं। और ये कृत्रिम रूप से एक प्रकार से अगर हम बात करें तो ये क्या है, ये गैसीय अवस्था में इसकी जो होती है ना, ये गैसीय अवस्था इसकी होती है, गैसीय अवस्था, गैसीय अवस्था जो होती है वो एथाइलिन की, वो क्या करती है, फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कार्य करती है। अब रेंसिडिटी जो होती है वो फैटी एसिड का ऑक्सीकरण करती है। इसका मतलब है कि जो फैटी एसिड होता है उसका ऑक्सीकरण करती है, उसकी एसिडिटी को कम करने के लिए कार्यरत होती है बेटा। इसीलिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, आपका सही जवाब हो जाएगा option number B, option number B. इसको एथाइलिन भी लिख सकते हैं और एथिलीन भी लिख सकते हैं बेटा, है ना, एथिलीन भी लिख सकते हैं ऐसे करके, है ना, तो दोनों सेम ही बात बन जाती है यहां पर, एथिलीन और एथाइलिन। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़े। क्या सही आंसर क्या हो जाएगा बेटा इसका, option number B is the correct here.
चलो भाई आगे बढ़े, आगे बढ़े बेटा, वो जल्दी पका नहीं देती है, वो बेकार कर देती है, खत्म कर देती है एक प्रकार से हम देखें तो। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं भैया। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर के भीतरी भाग में रोगों की पहचान करने के लिए भाई क्या होता है? देखो आप सभी लोग जानते हैं कि जो एक हमारे पास में एक यंत्र होता है, और उस यंत्र, देखो भाई अभी कम है भाई बच्चे, ट्वेंटी बच्चे और जोड़िए मेरे साथ जल्दी से फटाफट से, जितना हो सके उतना जल्दी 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 फटाफट से। अब कोई भी वस्तु जो होती है बेटा, कोई भी वस्तु जो होती है, उस वस्तु की अगर हम जायरोस्कोप की बात करें तो जायरोस्कोप एक ऐसा यंत्र होता है जो किसी भी वस्तु के कोणीय झुकाव का पता लगाता है भाई, किसी भी वस्तु के कोणीय झुकाव का, वस्तु के कोणीय झुकाव का पता लगाता है बच्चा, कोणीय झुकाव। अब कोणीय झुकाव कितना है उसका पता लगाने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? जायरोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। लेकिन अगर मैं बात करूं एंडोस्कोप, एक वो यंत्र होता है, एंडोस्कोप वो यंत्र होता है, यह शरीर के आंतरिक अंगों की जांच करता है बेटा। यह शरीर के, शरीर के आंतरिक इंटरनल जो ऑर्गन होते हैं बच्चा, जो भीतरी अंग होते हैं, भीतरी भागों की या अंगों की, अंगों की क्या करेगा भाई मेरे, ये जांच करेगा। अच्छा एक चीज और आती है पूछने के लिए, ध्यान रखना कि जो हमारा एंडोस्कोप होता है ये किसके आधार पर कार्यरत होता है भाई? तो ये टीआईआर के आधार पर, टीआईआर, टीआईआर क्या होता है? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, इसे कहा जाता है बेटा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के आधार पर कार्य करता है, के आधार पर कार्य करेगा, क्योंकि इससे पूरा का पूरा प्रकाश किरण जो डाली जाती है, एक्सरेज जो डाली जाती है, वो पूरी की पूरी वापस आ जाती है। इसी को हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं बेटा, T I R, total internal reflection. एक चीज बात और याद रखना यहां पर, ये टीआईआर के लिए ही आपको अगर मैं बता दूं तो एक चीज ये याद रखेंगे, जैसे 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 क्या होगा, हाँ यहां देखते हैं, जैसे कि आपसे बोला जाता है मरीचिका, मरीचिका का निर्माण जो होता है भाई, मरीचिका, मरीचिका का बनना भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर होगा। और हीरे का चमकना, हीरा जो होता है, हीरे का चमकना भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। इसको ऐसा करते हैं, यहां लेते हैं, देखो T I R, T I R से समझेंगे दो तीन बातें। हीरे के चमकने का कारण, हीरे का चमकना, हीरा चमकना क्या होता है भाई? पूर्ण आंतरिक परावर्तन ही होता है, है ना। टीआईआर के कारण ही क्या होता है हमारी मरीचिका का बनना, मरीचिका का बनना। और टीआईआर के कारण ही क्या होता है बेटा हमारा, ये टीआईआर के कारण ही क्या होता है हमारा, ये होता है सड़कों पर मरीचिका का बनना, सड़कों पर मरीचिका का बनना, मरीचिका का बनना। और इसी के कारण क्या होता है, एक तरीके से जो एंडोस्कोप होता है, एंडोस्कोप होता है, ये भी इसी पर आधारित होता है, इसी पर कार्य करता है। तो मरीचिका का बनना, जैसे आपने देखा होगा कभी कभार आप सड़कों पर जा रहे हैं अपनी कार लेकर के, बाइक लेकर के, एक्टिवा लेकर के, और सड़कों पर चलते चलते आपने गर्मियों के दिनों में ये चीजें देखने के लिए मिल जाती हैं बेटा। तो वहां पर आपको ऐसा लगता है कि रोड पर पानी है और आपकी गाड़ी की स्पीड जब होती है तो उसमें ब्रेक खुद से लग जाती है, और जब ब्रेक खुद से लग जाती है तो वही होता है मरीचिका का बनना। क्यों? क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि आगे पानी है, आपको ऐसा लगता है बच्चा पानी है, तो पानी होता नहीं है, लेकिन वहां पर प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, है ना बेटा, वहां पर प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। तो हीरे का चमकने का कारण पूर्ण आंतरिक परावर्तन, मरीचिका के बनने का कारण पूर्ण आंतरिक परावर्तन, सड़कों पर मरीचिका का बनना पूर्ण आंतरिक परावर्तन, और एंडोस्कोप किस पर कार्य करता है बच्चा, वो भी हमारा पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है। यहां से बहुत ज्यादा जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है ना आपके लिए, वो क्वेश्चन ये बनता है कि जो गर्मियों के दिनों होते हैं, गर्मियों के दिनों में रेगिस्तान क्षेत्र में पेड़ों के उल्टे चित्र बनने का क्या कारण होगा? गर्मियों के क्षेत्र में, सॉरी गर्मियों के दिनों में रेगिस्तान क्षेत्र में वृक्षों के उल्टे चित्र बनने का कारण क्या होता है? तो रेगिस्तान क्षेत्र में गर्मियों में, किसमें? रेगिस्तान में, रेगिस्तान में गर्मियों के दिनों में, गर्मियों के दिनों में वृक्षों के उल्टे प्रतिबिंब, उल्टे प्रतिबिंब का कारण, का कारण क्या होगा भाई? टी आई आर होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। याद रखना ये क्वेश्चन खूब सारा पूछा जाता है, टी आई कारण, टी आई आर के कारण होता है। जो गर्मियों के दिनों में रेगिस्तान क्षेत्र में जब आप जाओगे तो वहां वृक्षों की जो इमेजेस बनती है, जो छाया बनती है ना, वो उल्टी दिखाई देती है, तो इसीलिए वो टी आई आर के कारण ही हो जाएगा। एक और चीज समझिएगा बच्चा, यहां पर ये तेज चल रहा है कि इतना तो धीरे चल रहे हैं यार। एक और चीज यहां पर समझिएगा, अगर मैं बात कर रहा हूं किसकी, एक और क्वेश्चन यहां से बन जाता है। जैसे एक क्वेश्चन आया हुआ था, एसएससी ने पूछा ये वाला क्वेश्चन सीजीएल में आया था कि अंधेरे में हीरे के चमकने का कारण क्या होगा। क्वेश्चन ये देना चाह रहा है कि क्वेश्चन था, जो क्वेश्चन की लैंग्वेज थी वो ये थी कि रात को, रात को हीरे का चमकना किसके कारण होगा। ऑप्शन था उसमें T I R, T I R, option था बेटा उसमें परावर्तन, परावर्तन मतलब रिफ्लेक्शन, ऑप्शन सी था उसमें ए और बी दोनों, ए और बी, ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी था इसमें नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। आंसर क्या होगा, जल्दी से आंसर बताएंगे, इनमें से कोई नहीं। रात को हीरे का चमकना क्या होता है भाई, टी आई आर के कारण होगा, या फिर परावर्तन के कारण होगा, या फिर ए और बी दोनों के कारण होगा, या इनमें से कोई नहीं। फटाफट से आंसर करके बताओ सभी साथी। ये स्ट्रेंथ कहां गई आपकी भाई, क्या चाह रहे हैं आप लोग?
ऐसा करेंगे तो फिर समस्या क्रिएट है भाई, फिर नहीं मजा आता। एक बार फटाफट से सेशन को शेयर करो ज्यादा से ज्यादा। ये इतना प्यारा कंसेप्ट जो मैं आपको बता रहा हूं ना, मैं भाई इतना प्यारा कंसेप्ट बता रहा हूं ना, यहां पर बच्चा अक्सर करके कंफ्यूज रहता है। तो आंसर क्या होगा बेटा? ये क्वेश्चन बना है, एसएससी ने पूछा है, मैंने नहीं पूछा जी, एसएससी ने पूछा है, मैं आपको एसएससी का क्वेश्चन ला के दे रहा हूं। तो देखो जरा क्या होगा, T I R, T I R, T I R, A और बी दोनों, है ना, कंफ्यूज हो गए ना, मैंने कहा था आप कंफ्यूज होंगे यहां पर, मुझे पता थी। कुमकुम जी ए कह रही हैं बहुत बढ़िया, खुशी शर्मा जी टी I R कह रही हैं बहुत बढ़िया, और रूमी खान जी कुछ कह रही हैं सनलाइट रात में कहाँ टी I R नहीं होगा, अब बी, अच्छा अब भी होगा, अरे बहुत बढ़िया, मतलब गए लेकिन थोड़ा सा और अप्रोच नहीं पकड़ पाए। <laughs> चलो भाई इसका जो आंसर होगा ना बेटा, बेटा इसका जो आंसर होगा ना वो क्या होगा, नन ऑफ दीज होगा। क्या होगा इसका आंसर? नन ऑफ दीज होगा। भैया हीरे का चमकने का कारण ही टी I R है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा तभी हीरा चमकेगा। और रात की बात कर रहा है और रात के अंदर प्रकाश नहीं है, इसका मतलब है वो अंधेरे की बात कर रहा है, और कोई भी हीरा अंधेरे में नहीं चमकता, कोई भी हीरा अंधेरे में नहीं चमकता। ठीक है बच्चों, तो यहां पर क्या है, D is the correct here. ये क्वेश्चन यही ऑप्शन यही था भाई। तो कोई भी हीरा अंधेरे में नहीं चमकेगा, और आप ओवर कॉन्फिडेंस होकर के सीधा लगाए आते हैं T I R, T I R, और कुछ थोड़ा दिमाग लगाएंगे थोड़ी देर के लिए, फिर कहेंगे नहीं टी I R भी हो सकता है, परावर्तन भी हो सकता है, तो सीधा दोनों लगा देते हैं, है ना। गलत किया फिर वो ज्यादा गलत हो गया। चलो D is the correct here, clear हुआ इतना सा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई। जब डॉक्टर किसी को कहता है कि उसे टेट्राप्लेजिया, टेट्राप्लेजिया हो गया है तो उसका आशय होता है उसके पक्षाघात से। अब एक क्वेश्चन आता है बच्चा, ये टेट्राप्लेजिया जो होता है बेटा, है ना, टेट्राप्लेजिया की बात कर रहा है, और ये टेट्राप्लेजिया जो होता है इसको याद रखना, इसे क्वाड्रिप्लेजिया के नाम से भी जाना जाता है। टेट्राप्लेजिया को क्वाड्रिप्लेजिया भी बोला जाता है, इतना भी आपको याद रखना है। क्वाड्रिप्लेजिया, क्वाड्रिप्लेजिया भी बोला जाता है टेट्राप्लेजिया को, प्लेजिया भी बोला जाता है। अब ये क्वाड्रिप्लेजिया होता है ना, इसमें क्या होता है, इसमें भैया हाथों और दोनों पैरों का, या फिर पक्षाघात का मतलब समझ में आ रहा है आपका? पक्षाघात का मतलब होता है लकवा हो जाना, पैरालाइसिस हो जाना, लकवा। तो जो लकवा हो जाता है ना, जो पैरालाइसिस हो जाता है, ये कहां पर होगा? जो हमारा क्वाड्रिप्लेजिया होता है, इसमें जो हमारे दोनों हाथ होते हैं ना, दोनों हाथ जो होते हैं हाथों, वह दोनों पैरों में, दोनों पैरों में मांसपेशियों का, किसका बेटा, मांसपेशियों का मांसपेशियों का पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से काम करना बंद, काम करना बंद, ये टेट, ये क्या होता है हमारा? टेट्राप्लेजिया होता है। क्वाड्रीप्लेजिया भी कह लो, टेट्राप्लेजिया कह लो। इसमें क्या होगा, हमें लकवा हो जाता है हाथ और पैरों में। जब किसी डॉक्टर ने कहा है कि इसे टेट्राप्लेजिया हो गया है तो उसका कौन से लकवा से संबंध होगा? दोनों हाथ और दोनों पैरों को क्या हो जाता है, पैरालिसिस हो जाता है बेटा। तो दोनों हाथ दोनों पैरों को पैरालिसिस हो जाता है, इसे क्वाड्रिप्लेजिया भी कहेंगे आप, टेट्राप्लेजिया भी कहेंगे। जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, भूख यहां पर पढ़ाई से बिल्कुल मिट जाती है बच्चा। जब मैं पढ़ाते हुए ये सोच लेता हूं कि नहीं पहले मुझे पढ़ाना है बाद में खाना है, तो आप पढ़ते हुए बिल्कुल सोच सकते हैं कि हमें पहले पढ़ना है बाद में खाना है। तो पहले पढ़िएगा, कौन सी दिक्कत आ रही है आधे घंटे में 15-20 मिनट में क्या दिक्कत आ रही है, पढ़ो पहले। खाने पे ही लगी रहती हो रात दिन, सोना और खाना दो ही काम है आपके पास है, पढ़ लो चुपचाप से। प्राणियों में आहार, श्वसन और संश्लेषण तीन प्रमुख गुण होते हैं बेटा। बहुत प्यारा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी साथी सही करेंगे, मुझे उम्मीद है पूरी पूरी। एक बार सेशन को सभी बच्चे शेयर लाइक कर दो, जितने बच्चों ने भाई देख रहे हैं उतनी भी लाइक नहीं है, ये आपकी बहुत बड़ी नाइंसाफी वाली बात हो रही है, मेरे संग में दगा मत करो, चुपचाप से बिना किसी भी कंजूसी के कर देंगे भाई इसको। क्या अनुराग जी भैया बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन अस्तिकबाल, बस मैं एकदम बढ़िया स्वस्थ, आभार आपका। आप बताएं कैसे हैं और तबीयत आपकी उम्मीद है कि अब अच्छी होगी। <clears throat> अब आप पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिएगा अच्छे से अनुराग जी। चलो भैया आगे बढ़े, बी आंसर दे रहे हैं भाई उपापचय। देखो ये वाली बात आपकी सही है, इसमें आपने कुछ गलत नहीं कहा, उपापचय इसका आंसर सही होगा। और उपापचय के अंतर्गत ये तीनों ऐसी क्रियाएं होती हैं बेटा, ये जो तीनों है ना, आहार, श्वसन और संश्लेषण, ये उपापचय की क्रिया होती है। उपापचय क्या होता है बेटा, ये उपापचय होता है, उपापचय होता है। और उपापचय के अंदर भी दो क्रियाएं देखने के लिए मिलती हैं, एक तो अपचय, अपचय होगा, और दूसरा क्या हो जाता है बेटा, यहीं पर जो होता है हमारा उपचय होता है। क्या होता है, उपचय होता है। तो ये दो क्रियाएं उपापचय के अंतर्गत आ जाती हैं। जहां पर अगर हम बात करते हैं भाई, जो कार्बनिक पदार्थों का विघटन होता है, कार्बनिक पदार्थों का विघटन होकर के कोशिका के लिए जो ऊर्जा बनती है उसे क्या बोला जाता है बच्चा, उसे अपचय के नाम से जाना जाता है। जहां पर क्या होता है बेटा, कार्बनिक पदार्थों का विघटन होगा, कार्बनिक पदार्थों का विघटन होकर के, कार्बनिक पदार्थों का पदार्थों का विघटन, विघटन होकर ऊर्जा का निर्माण होता है। यहां पर ऊर्जा निर्माण होता है बेटा, है ना, ऊर्जा निर्माण होगा, उसे क्या बोला जाएगा? अपचय के नाम से जाना जाएगा। और इसमें क्या है, जो श्वसन क्रिया के दौरान, एक तरीके से और देखें तो श्वसन क्रिया के दौरान क्या होता है, यहां पर ऊर्जा बनती है। श्वसन क्रिया में ऊर्जा का बनना, में ऊर्जा का बनना। क्लियर हुआ? अब ऐसे ही अगर आपसे बात करें, जैसे कुछ ऐसी चीजें होती हैं, जैसे कि हमने क्या ले लिया, प्रोटीन वगैरह ले लिया, प्रोटीन बन गई होगी हमारे शरीर के अंदर। प्रोटीन के साथ साथ ही क्या है भाई, इसमें आ, कुछ हमारे नाभिकीय अम्ल हो जाते हैं बेटा, है ना, नाभिकीय अम्ल हो जाते हैं, है ना, नाभिकीय, नाभिकीय अम्ल हो जाते हैं। इनका प्रयोग करके, इनका यूज करके, यूज करके क्या किया जाता है भाई, कोशिकाओं का निर्माण होता है, कोशिकाओं का, कोशिकाओं का निर्माण होता है, और उसी को हम बोलते हैं क्या, उपचय। उपचय का मतलब होता है कि बड़े बड़े रूप से एक क्या है, एक, एक तरीके से एक संगठन का छोटे छोटे रूप में टूट जाना हमारा अपचय होगा। और उपचय का मतलब है एक बड़े रूप में, जैसे प्रोटीन अपने आप में एक वो हो गई भाई, न्यूक्लिक अम्ल होते हैं हमारे, कुछ नाभिकीय अम्ल हो जाते हैं। तो जो न्यूक्लिक अम्ल जैसी चीजें होती हैं, नाभिकीय अम्ल जैसी चीजें होती हैं, वो कोशिकाओं के अंशों का जो निर्माण करते हैं वो हमारा क्या कहलाएगा भाई, उपचय कहलाएगा। बॉडी का जो निर्माण करना, बॉडी में एक छोटे छोटे रूप में कोशिका के लिए हमारी ऊर्जा बनती है, उसे हम क्या कहते हैं, अपचय कहते हैं। तो ये उपापचय की ये दोनों क्रियाएं होती हैं। ठीक है बच्चों, चलो आगे बढ़े क्या, तो इसका सही जवाब, इसका सही जवाब, सही जवाब क्या होगा, उपापचय के कारण होगा। Option number B is the correct here. चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। कृत्रिम रेशा, कृत्रिम रेशम का निम्नलिखित में से जो नाम है भाई वो क्या है। देखो कृत्रिम रेशा क्या होता है, एक बार फटाफट से आंसर करके बताओ। इसे सिंथेटिक फाइबर के नाम से भी जाना जाता है। किसके नाम से जानेंगे बेटा इसको? इसे सिंथेटिक फाइबर, सिंथेटिक फाइबर भी बोला जाता है। और ये सिंथेटिक फाइबर जो होता है ये क्या होता है बेटा, एक तरीके से हम देखें तो सिंथेटिक फाइबर के नाम से रियोन को जाना जाएगा। Option number A is the correct here. ये क्या होता है, कृत्रिम होता है भाई, आर्टिफिशियल भी होता है, हम कह सकते हैं इसको कृत्रिम रेशा के नाम से जानते हैं। ठीक, रियोन। ठीक है बच्चों, आगे बढ़े क्या, चलो अगले क्वेश्चंस की तरफ मूव करेंगे और अगला क्वेश्चन क्या होगा उसको देखते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्या, रेशम तंतु रोम पिच्छू नख तथा नखर निर्मित होते हैं। ये क्वेश्चन कहना चाह रहा है भाई कि रेशम पिच्छू, अब रेशम तंतु जो होता है हमारा, रोम होता है बच्चा, जो पिच होता हमारा, पिच्छ होता है, नख होता है और नखर होते हैं, या जो पशुओं के सींग होते हैं या पशुओं के खुर होते हैं, वो कहां पर होंगे भाई, किसके बने होंगे बेटा? तो उसके लिए आंसर क्या करेंगे आप, वो कैरेटिन के बने होंगे, कोलेजन के बने होंगे, एलायरेटिन से बने होंगे बच्चा, वो कैरेटिन से बने होते हैं। Option number C is the correct answer भाई। थोड़ा फास्ट करेंगे क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी फटाफट से। निम्नलिखित में से कौन सा पादप रेशा तने से प्राप्त होता है? पादप रेशा तने से प्राप्त होगा। अच्छा एक देखो कपास है, कायर है और ये क्या है, सनई है। आपने देखा होगा ना, एक फसल की जाती है सनई के लिए बच्चा, है ना, सनई के लिए एक फसल की जाती है और उसके ऊपर से क्या है, हम सन को उतार उतार के रखते हैं, गांव में देखा होगा आपने, जिसे आप, आपकी भाषा में, शुद्ध भाषा में कहें तो ढेंचा वाली जो खेती होती है, डंडे वाली जो खेती होती है, वही होता है ये, है ना। तो आपने देखा होगा सनई उस पर से ऊपर से निकाली जाती है, फिर उसको एक गठरी बना करके रख दिया जाता है, फिर इसको पीट पीट करके बहुत पतला बना दिया जाता है और फिर उसमें से क्या है भाई, हमें आ, सन की क्या बना ली जाती है, छोटी छोटी रस्सी टाइप की बना ली जाती है, उससे चारपाई वगैरह भी बनाई जाती है, कई सारे कामों में इसको यूज में लिया जाता है। तो वो सनई होती है। गांव के बच्चे बहुत अच्छे से इसको समझ पा रहे होंगे जैसा कि मैं फील कर रहा हूं। सनई। चलो, निम्न में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से श्वास लेता है? देखो मैंने आपको कल की क्लास में सारे जीवों के बारे में बता दिया था कि रेप्टाइल्स किससे श्वसन क्रिया करेगा, एम्फीबियंस किससे श्वसन क्रिया करता है और जो हमारा मैमल्स होता है वो किससे श्वसन क्रिया करता है। ये सारी बातें हमारी कल की क्लास में डिस्कस हमने कर ली थी। तो उसी के आधार पर अब इसका आंसर आप ही बच्चे बताओगे कि इसका आंसर क्या होगा बेटा। फटाफट से मुझे आंसर करके बताओ कि इसका आंसर क्या होगा साथियों। देखो एक चीज यहां पर समझो, मछली, कबूतर, मेढक और तिलचट्टा। अगर मैं बात करूं, इसमें बात कर रहे हैं किससे, त्वचा से। किससे बात कर रहे हैं बेटा, त्वचा से। अब त्वचा के द्वारा जो श्वसन क्रिया करेगा, तिलचट्टा और मछली, मछली तो गिल्स से श्वसन क्रिया करती है ना, मैंने बताया था। ये किससे करेगी भाई, गिल्स से, गलफड़ों से श्वसन क्रिया करेगी। अब ये किससे करता है भाई, ये हमारा गिल्स से भी करता है, ये हमारा स्किन से भी करता है, और ये हमारा भाई किससे कर लेगा, ये लंग्स से भी कर लेगा। अच्छा एक और क्वेश्चन आए आपसे, ये पूछ लिया जाए ना, अडल्ट फ्रॉग किससे करता है? अडल्ट फ्रॉग, अडल्ट वयस्क जो हमारा मेढक होता है ये किससे करता है? इसके लिए हमेशा आप आंसर करेंगे क्या, लंग्स। हमेशा आंसर क्या होगा, अडल्ट फ्रॉग के लिए लंग्स होगा। बाकी तीनों ही इसके लिए आंसर हो जाएंगे भाई, ये ऑल आंसर होते हैं इसके, किसके, फ्रॉग के। लेकिन यहां पर त्वचा की बात कर रहा है, तिलचट्टा ट्रकिया से करता है, ट्रकियल सिस्टम जो होता है, ये ट्रैकियल सिस्टम होता है जिसे नलिका जाल के नाम से जानते हैं, है ना, नलिका जाल के नाम से जानते हैं बेटा। अब क्या बचा है हमारे पास, फ्रॉग बचा है। क्या बचा है, फ्रॉग। अच्छा कबूतर किसमें आ गया, पक्षियों में आ गया। कबूतर किससे करेगा, मैंने बताया था डायर सैक से करेगा बेटा। डायर सैक कह लो, एयर सैक कह लो, या फिर हम कह सकते हैं क्या, वायु कोश कह सकते हैं हिंदी में। तो ये कबूतर वायु कोश से करेगा, जिसे डायर सैक के नाम से जानते हैं, या एयर सैक कह लो, एयर सैक कहेंगे, ठीक है।
गलत हो गया, एयर सैक कहेंगे, है ना, डायर सैक, एयर सैक, वायुकोश। अगर ये ऑप्शन में नहीं होगा तो लंग्स आंसर होगा कबूतर के लिए। लेकिन यहां पर आंसर क्या है बच्चा, यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा भाई option number C is the correct. बेटा आपके लिए अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, पीडीएफ की, तो पीडीएफ के लिए आप परेशान ना होइएगा। पीडीएफ के लिए आपको कुछ नहीं करना, प्ले स्टोर पर जाइएगा, वहां पर एक टेलीग्राम करके चैनल होता, एक एप्लीकेशन होता है, उसको आप डाउनलोड करना है। उसे डाउनलोड करके टेलीग्राम पर सर्च करना है bihar utkarsh, और जब आप टेलीग्राम पर bihar utkarsh सर्च करेंगे तो वहां पर थर्टी सिक्स थाउजेंड पॉइंट में कुछ और होगा, मतलब लगभग छत्तीस हजार हमारे उस टेलीग्राम चैनल पर बच्चे जुड़े हैं, तो आप भी उसको ज्वाइन कर लेंगे, जिसमें रेगुलर सारी की सारी क्लासेस की वीडियो लिंक और सारी की सारी क्लासेस का पीडीएफ आपको अपडेट कराया जाता है, तुरंत मिल जाता है। आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड करके bihar utkarsh करके टेलीग्राम चैनल है, और bihar utkarsh वाले टेलीग्राम चैनल को आप डाउनलोड करते हैं तो आपको ये सारी चीजें वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे। चलो भैया कहीं नहीं जा रहे बेटा, हम तो बस पढ़ा ही रहे हैं आपको। मेढक कोल्ड ब्लडेड एनिमल होता है। देखो कोल्ड ब्लडेड एनिमल की बात करें, ये बात सही है या गलत है, ये बात पूछ रहा है। मेढक कोल्ड ब्लडेड होता है, ये बात सही है कि नहीं भाई, एक बार बताओ। अच्छा एक बात यहां पर यह सोचिएगा, जो मेढक होता है ना हमारा, मेढक जो होता है, या फिर मैं मेढक के बाद साथ में बात करूं भाई छिपकली की, जो हमारी छिपकली होती है, छिपकली इसे लिजार्ड कहते हैं बच्चा, है ना, छिपकली हो गई। यहीं पर अगर मैं बात करूं कोई भी कीट होता है, कीट हो गया। यहीं पर अगर मैं बात करूं बच्चा गिरगिट, गिरगिट हो गया। और यहीं पर अगर आपसे बात की जाती है किसकी, गिरगिट हो गया। यहीं पर आपसे बात की जाती है बच्चा किसकी, मेढक की बात की जाती है ना, तो मेढक की बात की जाती है बेटा। तो छिपकली हो गई, कीट हो गया, गिरगिट हो गया, मेढक हो गया, ये सारे के सारे किसमें आएंगे भाई, ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स में आते हैं। ये हमारे किसमें आते हैं भैया, ठंडे खून वाले में आते हैं। और भी लिखना चाहें तो जैसे सर्प हो जाता है, इसमें ही हमारा मगरमच्छ हो जाता है, तो ये सारे ठंडे खून वाले जंतु होते हैं बच्चा। चलो ठीक है, ए इज द करेक्ट भाई, ये एकदम सही है, इसमें कोई समस्या नहीं है। हाँ मानव जो होता है वो हॉट ब्लडेड नहीं कहते, उसे वार्म ब्लडेड कहते हैं बच्चा। गर्म खून वाले जंतु को वार्म ब्लडेड कहते हैं और ठंडे खून वाले जंतुओं को कोल्ड ब्लडेड के नाम से जाना जाता है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई। मेढक के कायांतर में क्या होता है भाई, इसमें क्या है, छिपकली, हाँ पिछली टांगें समाप्त होती हैं, गलत बात है भाई। मेढक की प्रक्रिया धीमी होती है, गलत बात है। त्वचा खुदरी हो जाती है, गलत बात है। आंत छोटी होती है, ये बात सही है। मेढक के कायांतर में क्या होगा बेटा? आंत छोटी हो जाती है। क्या होता है बेटा? आंत छोटी हो जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा अचार के लिए एक अच्छा परिरक्षक होता है बेटा? अचार के लिए अच्छा परिरक्षक क्या होगा? काली मिर्च डाल दो तो अचार का परिरक्षण होगा क्या? काली मिर्च भी खराब हो जाएगी उसके साथ में। नमक एक टेस्ट के लिए डाला जाता है, स्वाद के लिए ज्यादा डाला जाता है। सोडियम मेटाबाइसल्फाइट होता है भाई। सोडियम बेंजोएट सबसे ज्यादा क्या माना जाएगा भाई? सोडियम बेंजोएट किसी भी अचार को एक परिरक्षण देने के लिए, उसे एक लंबे समय के लिए। सर्प नहीं देखी है आप बच्चा, ये तो बहुत बड़ी बात हो गई कि आपने अभी तक सांप नहीं देखा है, है ना। मिलवाएंगे किसी दिन आपको सांप से, दिखाएंगे आपको सांप, है ना, टेंशन ना लो। <clears throat> तो देखो यहां पर क्या है, सोडियम बेंजोएट इसका सही जवाब होगा बेटा, सोडियम बेंजोएट होगा बेटा, सोडियम बेंजोएट होगा अनुराग जी। चलो, अचार खराब नहीं होता बिल्कुल। अच्छा एक बात बताओ, जब आपके घर में मम्मी जी अचार डालती हैं कभी कभार, जब मम्मी अचार डालती हैं तो जो अचार डालने वाला बर्तन है उसको एक दिन के लिए धूप में रखती हैं, उसके पीछे का कारण क्या होता है? धूप में रखने का, अचारी बर्तन को धूप में रखने का कारण क्या होगा? आंसर करके बताओ। चलो भाई आगे बढ़े। मैराथन क्लास करा दो सर, रिवीजन हो जाएगा। कोशिश करते हैं भैया इस चीज की भी, है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुप्रस्थ तरंग है, तरंग नहीं है। मैं bihar si के लिए एक मैराथन क्लास लेकर के आने वाला हूं बहुत जल्दी ही, और उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के कंबाइंड क्वेश्चंस, और वो भी one liner questions, one liner questions, combined questions की क्लास लगाऊंगा, और आप उसके लिए अवश्य तैयार रहना। लंबी क्लास चलेगी, उस पर हम लोग बातें करेंगे, पर वो अभी समय है उसमें थोड़ा सा, उससे एक दो दिन पहले ही आपके एग्जाम से पहले ये चीजें की जाएंगी और रामबाण साबित होगा, है ना। चलो आगे बढ़े। देखो भाई, निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुप्रस्थ तरंग नहीं है? अनुप्रस्थ तरंग नहीं है कह रहा है भाई, अनुप्रस्थ तरंग नहीं है बेटा, देखना कौन सी है। प्रकाश, रेडियो, विद्युत चुंबकीय तरंगें या ध्वनि तरंगें। अनुप्रस्थ तरंग नहीं है बेटा। बहुत बढ़िया, आपने टारगेट अचीव किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। चलो आगे देखेंगे भाई, अनुप्रस्थ तरंगों में कौन सी नहीं है भाई? देखो ध्वनि तरंग जो होती है ये अनुप्रस्थ तरंग नहीं होती है, है ना। Option number D is the correct here. ध्वनि तरंगें जो होती है वो अनुप्रस्थ तरंगें नहीं होती, बाकी अनुप्रस्थ होती है। मैंने अनुप्रस्थ को बता दिया था आपको एक दिन।
इकोकार्डियोग्राम, इकोकार्डियोग्राम अधिक नजदीक से किससे संबंध रखता है? देखो डॉपलर इफेक्ट के माध्यम से, डॉपलर इफेक्ट ने इकोकार्डियोग्राम से रिलेट करेगा। डॉपलर इफेक्ट जो होता है बेटा ये इकोकार्डियोग्राम से रिलेट करता है। अगर हम बात करते हैं किसके, डॉपलर इफेक्ट की, तो यहां पर क्या है भाई, डॉपलर इफेक्ट जो है वो किसके नियरेस्ट होगा, इकोकार्डियोग्राम। तो डॉपलर इकोकार्डियोग्राम के माध्यम से आप हृदय की क्रियाविधियों का पता लगा दें। ठीक, चलो सोनार का पूरा नाम बता दो भाई, सोनार का पूरा नाम क्या होगा? Sound neutralisation and ranging. भाई बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है ये वाला, है ना, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है ये वाला कि सोनार का पूरा नाम क्या होगा? Sound navigation and ranging, sound navigation and ranging और साउंड न्यूट्रलाइजेशन एंड रीचिंग। बहुत प्यारा क्वेश्चन भाई, जल्दी से आंसर करो, जल्दी आंसर करेंगे। इसका क्वेश्चन का आंसर आप ही देंगे, मुझे तो नहीं पता, आप ही बताओ फटाफट से। बहुत बढ़िया पवन कुशवाहा जी, जूही सिंह जी बहुत बढ़िया, अनुराग जी, रूमी खान जी, अब तो भाई लाइन लग जाएगी। सी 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 सी। खुशी जी आप थोड़ा सा गलत कर रही हैं। अनुराग जी बहुत बढ़िया, प्रवीण जी, पलक जी, वलजीत। चलो भाई अब सभी बच्चे दे ही रहे हैं तो मैं भी बता देता हूं, इसका आंसर भाई यही होगा, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। ये जो सोनार होता है ये समुद्र की गहराई का पता लगाने का यंत्र होता है। समुद्र की गहराई का किसका पता लगाएगा बेटा? ये समुद्र की, समुद्र की गहराई का पता लगाता है। समुद्र में टूटे फूटे जहाजों के पार्टों का, ये क्या कह सकते हैं, जहाजों के पार्टों का, जहाजों के पार्टों का पता लगाता है। पार्ट्स जो टूट जाते हैं ना बच्चा, पार्ट, पार्टों का पता लगाएगा। और एक और बात करें तो दुश्मन की पनडुब्बी का भी पता लगाता है। दुश्मन की पनडुब्बी, दुश्मन की, दुश्मन की पनडुब्बी का भी पता लगाता है, पनडुब्बी का पता लगाता है बेटा ये क्या, सोनार। सोनार को साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग कहते हैं। फैदोमीटर के रूप में भाई इसको वहां पर आते हैं, है ना, समुद्र की गहराई। ये जो आपने देखा होगा जहाज, पानी के जहाज, उसके सेंटर पॉइंट पर एक ऑब्जेक्ट ये लगा दिया जाता है, जिससे क्या है अल्ट्रासोनिक वेव निकलती है, और जब अल्ट्रासोनिक वेव नीचे जाती है और फिर वो टकरा कर ऊपर आती है तो उसकी गहराई, डेप्थ का पता लगाता है, है ना। दिल के रिश्ते तो किस्मत से बनते हैं, मुलाकात तो जिंदगी में हजारों से होती है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चा। आगे देखो, दिल का रिश्ता अब हमें बुकों से और हमें इस पढ़ाई से लगा लें तो बड़ी अच्छी बात होगी। धनावेशित आयनों को कहा जाता है भाई, धनावेशित आयनों की अगर बात कर रहे हैं बेटा तो सिंपल सी बात है, जो धनावेशित आयन होगा, जो बेटा धनावेशित आयन होता है उसे धनावेशित ही कहा जाता है, और जो ऋणावेशित होता है उसे ऋणावेशित कहा जाता है। लेकिन धनावेशित के लिए आपको आंसर क्या करना है, इसको धना, हाँ, प्रधानायन क्या मतलब क्या होता है यार, धनायन कहा जाएगा। प्रधायन, प्रधानायन नहीं होता है बेटा, ये धनायन होता है, ये मुझे लग रहा है टाइपिंग मिस्टेक, तो इसे धनायन करेंगे, धनायन है ना। धनायन कौन होता है याद रखेंगे। और धनायन की हम लोग बात करें बेटा तो ये मेटल जो होते हैं, क्या होते हैं, मेटल।
मेटल मतलब भाई धातु हम कहेंगे, ये धनायन होंगे। अगर ऋणायन की बात करूं तो ये हमारा हो जाता है नॉन मेटल। नॉन मेटल हमारा क्या है भाई? अधातु। अधातु क्या हो जाते हैं बेटा हमारे? नॉन मेटल हो जाते हैं। तो यहां पर धनावेशित आयन को क्या बोला जाएगा? धनायन बोला जाता है। Option number C is the correct here. Option number C is the correct here. चलो भाई और बताएं बच्चों, कैसे हालचाल, क्या सब कुछ ठीक ठाक, मस्त बिंदास, बढ़िया चल रही है लाइफ आपकी? तो ये आज का सेशन यहीं पर एंड होता है बच्चों। 26 क्वेश्चन आज की क्लास में हम लोगों ने देखे और आपने भी इसको एंजॉय किया और उम्मीद कर रहा हूं कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा सेशन। अगर सेशन अच्छा लगता है तो लाइक करके अवश्य जाएं और अपने दोस्तों के साथ साझा जरूर किया करें और अपनी सोशल साइट पर इस वीडियो लिंक को जरूर भाई स्पेस दिया करो। चलो फिर बच्चों ठीक है, आज के लिए इतना ही है। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा। Thank you so much for watching my video and all the best for your upcoming class. Bye bye, take care, love you all, thank you.